Bullet Girl की दिखी दबंगई, युवती ने ऑटो चालक को जमकर पीटा, फोड़ दिया सर। नमस्कार, मैं हूँ सिमरन और आप देख रहे हैं dilli24। Delhi से एक वीडियो जमकर सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि एक लड़की एक ऑटो चालक को बेरहमी से मार रही है। अ, इस वीडियो में दिखाया जा रहा है कि अ, लड़की बुलेट से थी, ऑटो चालक और इस लड़की में कोई बहसा बहसी हुई और लड़की एकदम से अग्रेशन में आ गई। इसके बाद इस लड़की ने ऑटो वाले को बेसबॉल बैट से पीटना ही पीटना शुरू कर दिया और इतना ही नहीं, इसने अपने हाथ का कड़ा निकालकर उसका सर भी फोड़ दिया। अ, बताया जा रहा है कि ये वीडियो Delhi के Nihal Vihar इलाके का है। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद अब पुलिस इस बात को लेकर एक्शन में आ चुकी है। इतना ही नहीं, जब ये पूरा मामला हो रहा था, जब ये, अ, लड़की उस ऑटो चालक को बेरहमी से पीट रही थी, तो अगल-बगल के लोगों ने उसको रोकने की कोशिश भी की, पर इस लड़की ने किसी की भी नहीं सुनी। ये बल्कि उन लोगों से ही लड़ती रही। और सा-, अ, इस वीडियो में ये भी देखा जा सकता है कि बेचारा ऑटो ड्राइवर लहूलुहान स्थिति में एक बुरी हालत में खड़ा हुआ है। अ, इतना कुछ होने के बाद अब इस मामले पर सोशल मीडिया रिएक्शंस, अ, आ रहे हैं लोगों के, और लोग अब सबसे पहले अगर, अ, रिएक्शन की बात की जाए तो लोग बुलेट की जो एक, अ, प्रतिक्रिया बनी हुई है उसको लेकर सवाल खड़ा कर रहे हैं। लोग ये बोल रहे हैं कि, अ, अगर ये लड़की बुलेट लेके चल रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसको अपने आप को दबंग और गुंडी समझने का राइट मिल गया। अ, कुछ लोगों ने ये भी कहा कि अगर यही काम कोई लड़का करता तो क्या लोग, सोसाइटी इसको इतना अच्छे से एक्सेप्ट कर पाती, क्योंकि, अ, कुछ लोग जहां इस वीडियो को, इस बात को पूरी तरीके से क्रिटिसाइज कर रहे हैं, तो कुछ लोगों ने इस बात का, इस लड़की की तरफ से भी बोला कि नहीं, उसने बिल्कुल सही किया। बहस करने पर अगर मारपीट हो गई, कुछ लोगों ने ऑटो वाले की भी गलती बताई कि कुछ ना कुछ तो इस ऑटो वाले ने किया ही होगा जिसकी वजह से लड़की को इतनी बुरी तरीके से उसकी पिटाई करनी पड़ी। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि, अ, क्या हर बात पर हम खुद ही कानून बन जाएंगे? अ, क्या हर बात पर, हर मामले पर हमें ये हक मिल जाता है कि हम अपनी ही तरफ से एक्शन लेंगे, अपनी ही तरफ से मारपीट करेंगे? और अगर हम, और सिर्फ, अ, ये बात नॉर्मल लोगों की नहीं है। अगर हम कुछ टाइम पहले हुए एक इंसिडेंट की बात करें तो कंगना रनौत को एयरपोर्ट पे एक सिक्योरिटी पर्सनल ने थप्पड़ मार दिया था। तभी भी ये सवाल खड़े उठे थे कि क्या वायलेंस एक तरीका है अपनी बात को सही प्रूफ करने का? क्या वायलेंस एक तरीका है जिससे हम अपना गुस्सा निकाल सकते हैं? क्या कानून हमारे लिए अपनी आंखें बंद करके बैठा हुआ है या हम ही हैं जो कानून पर विश्वास नहीं करना चाहते? इन सब पर आप अपनी राय हमें जरूर बताएं और देखते रहें dilli24।